नमस्कार साथियों, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों, आज अपन बात करेंगे मलेशिया से रिलेटेड, जी हाँ, स्पेशल पास और आउट पास से रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं, जबकि आप सबको लोगों को पता है कि आउट पास वगैरह बंद है, स्पेशल पास भी बंद है, लेकिन कुछ खास परिस्थितियों में लग जाते हैं। मैंने एक बंदे का, पंजाब का जो बंदा है, उनका मैंने लगवाया है, तो मैं आपको साथ में स्क्रीनशॉट वगैरह डाल दूंगा, तो आप उसमें चेक कर सकते हैं। तो शॉर्टली तरीके से अपन शुरुआत करते हैं साथियों, स्पेशल पास और आउट पास। जी हाँ साथियों, स्पेशल पास कैसे लगेगा, आउट पास का प्रोसेस क्या होता है। बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं, सर आउट पास चालू है, लेकिन चालू किस तरीके से, तो मैं बता दूं, अगर मान लीजिए आप एम्बेसी जाते हैं तो एम्बेसी आपको मान लीजिए आप छः महीने से पुराने हैं तो ग्यारह सौ रुपये आपको लेगी, प्लस डेढ़ सौ रुपये आपको फॉर्म को देने पड़ेंगे। उसमें आपको एक एम्बेसी लेटर लिख के देती है, उस लेटर के हिसाब से कम से कम बंदे का टाइम लगेगा एक से दो महीने का। जी हाँ साथियों, यानी आपका पैसा भी लगेगा, आपको एक आपको एक से दो महीने का टाइम भी लगेगा, आपको चक्कर भी काटने पड़ेंगे, आपको वहाँ रहोगे तो एक्स्ट्रा खर्चा भी आएगा, ठीक है। और ये स्पेशल पास का, स्पेशल पास तो आपको पता है कि एक दो महीने का होता है तो लग जाता है, बाकी नहीं लगता, ठीक है। तो इसका एक सोल्यूशन मैं बता रहा हूँ, नंबर आपको साथ में मैंने पहले भी छोड़े थे, वही नंबर है, तो आप उन पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको जल्दी आना चाहते हैं तो मैं थोड़ा सा शॉर्टली तरीके से प्रोसेस बता दूं, अच्छा लगे तो आप फॉलो इसमें कर सकते हैं। अगर आप एम्बेसी जाके लेटर वहाँ से अप्रूवल एक लेटर होता है, उसमें एम्बेसी लिख के देती है इमिग्रेशन से रिलेटेड कि भाई इनका जो आपका आउट पास से रिलेटेड ये होता है, लेकिन इसमें टाइम लग जाता है एक से दो महीने तक, यानी लॉन्ग प्रोसेस इसमें होता है, ठीक है। अगर ये प्रोसेस आप कैसे करते हो, मान लीजिए आप उनके एजेंट के थ्रू करवाते हो तो आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा, पाँच सौ रिंगिट आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। इसमें कैसे होगा कि वो लेटर लेके आपको इमिग्रेशन जाके वहाँ फिंगर करवाने होंगे, ठीक है, पासपोर्ट वगैरह आपको जमा करवाना होगा। इसमें मात्र और ये दिन आप सात दिन में आपका काम हो सकता है। यहाँ आपको 500 रिंगिट एक्स्ट्रा अगर देते हो तो सात दिन में आपका काम हो जाएगा। इसमें खर्चा बता दूं आपको 1100 रिंगिट आपका लगेगा। आप छः महीने पहले के पुराने हो, छः महीने तक के 1100 रिंगिट प्लस डेढ़ सौ रिंगिट आपका फॉर्म का लगेगा। आपको दो या तीन बार चक्कर भी काटने पड़ते हैं तो किराया भाड़ा करके आपको पंद्रह सौ रुपये ये खर्चा हो जाएगा। प्लस आपको 500 रिंगिट एक्स्ट्रा इस बात के देने कि ये काम एक दो महीने की बजाय आपका सात से दस दिन में हो जाएगा, ठीक है साथियों। दूसरी बात कर लेते हैं, अगर आप छः महीने से दो साल तक पुराने आदमी हैं और आप इंडिया आना चाहते हैं तो आपका खर्चा होगा इक्कीस सौ रिंगिट आपका जुर्माना रहेगा, डेढ़ सौ रिंगिट आपका फॉर्म का रहेगा, किराया भाड़ा करके आपका लगभग पच्चीस सौ रिंगिट हो जाएगा और पाँच सौ रिंगिट इसमें एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। ये एजेंट की फीस है, एजेंट लेगा आपसे एक्स्ट्रा, आपका काम एक दो महीने के बजाय सात से दस दिन में करवाने के नाम पे। तो ये दोनों प्रोसेस हैं, एक से छः माह तक और छः माह से दो साल तक के बंदों के लिए, और दो साल से ऊपर होता है उनका साथियों इक्कीस सौ रिंगिट है, तो उनका लॉन्ग प्रोसेस है, बाकी उसमें बंदे होते नहीं है, आप इसमें देख सकते हैं। ये तो हो गया ओवर स्टे वालों का। अभी बात कर लेते हैं, अगर आप एक महीने में दस पंद्रह बीस दिन बीच में आप इलीगल है, इंडिया आना चाहते हैं, अगर आप एक माह तक हैं तो आपको पंद्रह सौ रिंगिट आपका खर्चा आएगा, स्पेशल पास इसमें लग जाएगा और बिना ब्लैक लिस्ट हुए आप इंडिया पहुंच जाओगे। इसमें काम हो जाएगा सात से दस दिन के बीच में, ठीक है।
एक से दो महीने के बीच अगर आप ओवर स्टे हो, इंडिया आना चाहते हो, तो इसमें आपको 2500 रिंगिट देने पड़ेंगे स्पेशल पास। इसमें बिना ब्लैक लिस्ट आए हो जाओगे और इसमें आपको ब्लैक लिस्ट होना पड़ेगा। जो एम्बेसी के थ्रू जाओगे ना आप, इसमें एम्बेसी के थ्रू पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा एजेंट भी लेगा, सात दिन में काम हो जाएगा, लेकिन इसमें आप ब्लैक लिस्ट हो जाओगे। इसमें आपको ब्लैक लिस्ट नहीं होगे एक से दो महीने वाले। एक से दो महीने वाले का मैंने एक पंजाब का एक बंदा था, उन्होंने कॉल कर लिया तो मैंने उनका स्पेशल पास लगवाया था मात्र सात से, क्योंकि दो दिन की छुट्टी आ जाती है संडे सैटरडे, दस दिन में उसका काम हो गया था। मैं साइड में स्पेशल पास की फ़ोटो डाल दूंगा, उनकी टिकट है वो भी डाल दूंगा, उनकी वॉइस आपको सुना देता हूँ। ये भाई है, उन्होंने वहाँ एयरपोर्ट से उन्होंने वॉइस छोड़ी थी।
सर जी हो गया, सब कुछ हो गया, अभी फ्लाइट की वेट कर रहे हैं वेटिंग रूम में।
ये बंदा है, इनका स्पेशल पास लगवाया था, दस दिन में ये बंदा पहुंच गया था। इनका खर्चा ग्यारह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ, सत्तर, पंद्रह सौ, सोलह सौ रुपये इनके लग गए थे, क्योंकि इनका जो बोर्डिंग पास एक्स्ट्रा निकलवाया तो इनका एक्स्ट्रा खर्चा पड़ गया था। बाकी बंदा का दस दिन में काम होकर इंडिया आ गया था। बाकी इन्होंने बोला था सर किसी एजेंट को पैसे दिए थे वो खा गया। यानी सिस्टम ये है कि आप पैसा भी दे देते हो, लोग पैसा खा जाते हैं। मलेशिया का सबसे माइनस पॉइंट है, आप लोगों के पैसे खाए होंगे तो आपको पता भी होगा। ये पैसा दोगे हंड्रेड परसेंट सेफ रहेगा गारंटी के साथ, ठीक, आपका काम हो जाएगा। पाँच सौ रिंगिट एक्स्ट्रा लगेंगे, ये इसमें आपका माइनस पॉइंट बोल लो या प्लस पॉइंट बोल लो, वो आपकी मर्जी है। ठीक है साथियों, मैं नंबर छोड़ रहा हूँ, उस नंबर पे इंक्वायरी के लिए बिल्कुल कॉल ना करें, वॉइस रिकॉर्ड छोड़ दें। नंबर लगभग आपके पास है, वो नंबर दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, उनको रिकॉर्डिंग छोड़ दोगे तो आपको रिप्लाई कर लेंगे, बाकी कॉल मैसेज का रिप्लाई नहीं मिलेगा। ठीक है साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम।